अगर आप गरीब हैं तो उत्राखन के इस काउं में जरूर जाएं जहां भगवान सिर्की ऐसी महिमा है कि जो भी आता है उसकी गरीबी दूर हो जाती है यही नहीं इस जगे को श्रापित मुक्त जगे का दर्ज़ा प्राथ है यह माना जाता है कि यहां आने वाले व्यक्ति को पापों से मुक्ति मिल जाती है यह उत्रखन चमौली जिले में इस्टे देश का सबसे अंतिम गाउं माड़ा है यहीं पर माना पास है जिससे होकर भारत और तिब्बत के बीच वर्सों से वेटार होता था पवित्र पद्रिना से 3 किलो मीटर आगे भारत और तिब्बत की सीमा इस्टित है इस गाउं का नाम भागवान सिफ के भक्ति मड़ी भद्र के नाम पर है इस गाउं में आने पर व्यक्ति स्वपन द्रश्ट हो जाता है जिसके बाद वहां होने वाले घटनों के बारे में जान सकता है मडी का सहा नाम का एक वैपारी था जो सीफ बहुत बदा भग था एक वार वैपारी की यात्रा के दोरान लुतोरों ने उसका सर काट कर गया था लेकिन उसके बाद भी उसकी गर्दन सिफ का जाब कर रही थी उसकी भक्ती से परशन होकस सिर्म ने उसकी गर्धन पर वरहा का सिर्द लगा दिया इसके बाद से ही मड़ी भरत की पूजा की जाने लगी सिर्म ने मड़ी का सहा को वद्दान दिया मारा आने पर रहती की परेशानिया दूर हो जाएंगी मड़ी भद्र भग्वान से ब्रस्पतिवार को पैसे के लिए प्रात्ना की जाए तो अगले ब्रस्पतिवार तक मिल जाती है इसी गाउं में गड़ेजी ने व्यास रिशी के कहने पर महाबारत की रचनक की थी यही नई महाबारत यूद के समात होने पर पांड़त रोगती सही इस गाउं से होकर ही स्वर्ग को जाने वाली स्वर्ग रोहिनी सिड़ी तक गए थे ये थी SM News रिपोर्ट